Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आप एक ऐसे चैनल की तलाश में हैं जिससे आपकी exam की तैयारी हो जाए, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, फिर आप खुद से सब्सक्राइब कर लोगे ताकि आपको मालूम हो जाएगा कि हमारे चैनल पे विदाउट टाइम के तैयारी की जाती है, यानी कि कोई टाइम नहीं लिया जाता, सेकंडों में तैयारी करी जाती है। अब ये जो क्वेश्चन है, 36 पेन और 42 पेंसिलों की कीमत 460 रुपए है, तो 18 पेन और 21 पेंसिलों की कीमत क्या होगी? मैंने क्या बोला, हमारे यहां कोई टाइम नहीं है तैयारी करने का। मैं आपसे कह दूं एक साल में करा दूंगा, दो साल में करा दूंगा, छह महीने में नहीं। आज आप हमारा वीडियो देख रहे हो तो तैयारी आज ही होगी। जो क्वेश्चन आपने देख लिया, पढ़ लिया, समझ लो वो तैयार हो गया, दोबारा से पढ़ने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। कहा गया है कि 36 पेन, 36 पेन और 42 पेंसिल, प्लस का साइन ले लेंगे, 42 पेंसिल, ठीक है, इनकी कीमत कितनी है? इनकी कीमत है 460 रुपया। फिर पूछा गया है 18 पेन, 18 पेन प्लस 21 पेंसिल, 21 पेंसिल की कीमत क्या होगी, ये आपको बताना है। सेकंडों में सोल्व हो जाओगे, पेन और पेपर की भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। देखिएगा कैसे, यहां देखो 36 का आधा हो गया पेन, 42 का आधा पेंसिल हो गई, तो यहां पे इस मूल्य का भी आप आधा कर दीजिए, 230 रुपया। सवाल खत्म। पहला ऑप्शन सही जवाब है। जब हमारे पास पेन भी आधे हो गए, पेंसिल भी आधी हो गई, तो उनकी कीमत भी तो आधी हो जाएगी। समझ में आ रही है मेरी बात? तो 230 रुपया बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, दो संख्याओं का गुणनफल 32 है तथा उनका औसत 6 है, तो घनों का योग क्या होगा? दो संख्या हैं और उन दोनों संख्याओं का औसत है 6, तो योग कितना होगा? संख्या का मल्टीप्लाई औसत से करेंगे तो आपको योग मालूम हो जाएगा जो कि 12 होगा। दो का मल्टीप्लाई 6 से करोगे 12 आपका योग हो जाएगा। इतना तो क्लियर है। अब देखिएगा, कोई दो संख्याएं, ये मैं पहली संख्या ले लेता हूं और ये मैं क्या करता हूं, दूसरी संख्या ले लेता हूं। ठीक है, ये मैंने पहली संख्या ले ली और ये मैंने दूसरी संख्या ले ली, जबकि दोनों का योग मेरे पास 12 आया है और दोनों संख्याओं का गुणनफल कितना है, 32 है। पहली संख्या और दूसरी संख्या का गुणनफल 32 है और उनका योग 12 है, तो मुझे कोई दो संख्या ऐसी लेनी है जिनको जोड़ूं तो 12 आ जाए और गुना करूं तो 32 आ जाए। अगर मैं 8 और 4 को जोड़ूंगा तो 12 हो जाएगा और यदि आठ और चार का मल्टीप्लाई करूंगा तो बत्तीस हो जाएगा। कंडीशन सेटिस्फाई होगी, जोड़ने पे बारह मिल गया, गुणा करने पे बत्तीस मिल गया। तो पहली संख्या मेरी आठ है, दूसरी संख्या मेरी दो। इनके घनों का योग पूछ रहा है, तो पहली संख्या मेरी क्या है आठ, मतलब आठ का घन कर लूंगा, ठीक है। दूसरी संख्या मेरी क्या है चार, चार का घन कर लूंगा, दोनों का योग पूछ रहा है तो योग कर लूंगा। आठ का घन होता है पांच सौ बारह, चार का घन होता है चौसठ, दोनों को अगर जोड़ेंगे तो पांच सौ छिहत्तर मिलेगा। अब देखो पांच सौ छिहत्तर किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में दिया गया है। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग बीस तथा अंतर दो है तो उनके वर्गों का योग क्या होगा। इस सवाल में बच्चे बहुत गलती करते हैं, आज के बाद गलतियां करना बंद कर दोगे। ऐसे प्रश्न में आपको दो संख्याओं की जरूरत है, क्योंकि दो संख्याओं का योग है ना बीस और उन्हीं दो संख्याओं का अंतर दो है, तो इसमें आपको दो संख्याओं की जरूरत है। एक संख्या तो बड़ी होगी और एक संख्या छोटी होगी, तो आपको बड़ी संख्या और छोटी संख्या निकालनी है। तो बड़ी संख्या कैसे निकालोगे, जो योग है, योग कितना है भैया बीस है, योग कितना है बीस, और आपके पास अंतर कितना है दो। जब बड़ी संख्या निकालोगे तो इन दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दोगे, यानी कि बीस और दो बाईस, जोड़ के दो से डिवाइड कर दोगे, कितना आ गया ग्यारह, यानी कि बड़ी संख्या आपका ग्यारह है। छोटी संख्या कैसे निकालोगे, इन दोनों का अंतर कर दोगे, यानी कि बीस और दो का अंतर, बीस और दो का अंतर कर दोगे कितना आ जाएगा अठारह, और अंतर करने के बाद दो से डिवाइड कर दोगे नौ आ गई छोटी संख्या। और उनके वर्गों का योग पूछा, यानी कि छोटी संख्या और बड़ी संख्या के वर्ग का योग, तो दोनों का वर्ग कर दो। ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, नौ का वर्ग इक्यासी, जोड़ लीजिए एक और एक दो, दो बारह और आठ बीस हो जाएगा, सीधा सीधा दो सौ दो। सी ऑप्शन सवाल का सही जवाब हो गया। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि तीन क्रमांगत संख्याओं का योग पंद्रह है तो उन संख्याओं का गुणनफल कितना होगा। कोई तीन संख्या है जिनका योग पंद्रह है, कोई तीन संख्या है, देखिएगा कोई तीन संख्या है जिनका योग पंद्रह है, तो आप क्या करेंगे, योग में संख्या से डिवाइड कर देंगे तो आपको औसत पता लग जाएगा, औसत आ जाएगा पांच। ये क्या हो गया आपका औसत, ठीक है, औसत हो गया आपका पांच। संख्या कितनी है तीन, ये पहली संख्या, ये दूसरी संख्या, ये तीसरी संख्या, ठीक है। औसत हमेशा बीच वाली संख्या होती है, तो पांच आपका बीच में आ जाएगा। अब संख्या लगातार है तो पांच के बाद में छह और पांच से पहले चार। गुणनफल पूछा है तो गुणा कर दीजिए, चार पंजे बीस और बीस का छह से कर दो तो आंसर आ जाएगा एक सौ बीस। एक सौ बीस पहला ऑप्शन में दिया गया है, बिल्कुल सही जवाब। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, यदि a cube plus b cube बराबर बहत्तर और ए बी बराबर आठ है तो ए प्लस बी का मान क्या होगा? देखिए, कोई दो संख्या ऐसी लीजिए जिनका अगर मैं क्यूब करता हूं तो बहत्तर आ जाए और उन्हीं दोनों संख्याओं का मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो आठ आ जाए, है ना। चलिए, a cube plus b cube बराबर मेरा बहत्तर है। कोई दो संख्या ऐसी लूंगा मैं जिनका क्यूब करके जोड़ूंगा तो बहत्तर आ जाए, ठीक है। चलिए, अगर मैं चार का क्यूब करूं प्लस दो का क्यूब करूं, चार का क्यूब चौसठ होता है, कितना चौसठ होता है, इधर लिख देता हूं, चार का क्यूब चौसठ और दो का क्यूब आठ, और चौसठ और आठ को अगर मैं जोड़ूंगा तो ये बहत्तर ही तो हो जाएगा, बहत्तर हो गया, ठीक है। यानी कि ए का मान मेरा चार है, बी का मान दो, ए का मान चार, बी का मान दो, दोनों का अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो आठ आ जाएगा, बिल्कुल सही है। कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, मुझे ए का और बी का मान सही सही पता लग गया। अब ए प्लस बी पूछा है, ए प्लस बी यानी कि ए का मान चार, बी का मान दो, दोनों को जोड़ दोगे तो छह आ जाएगा। सी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है x cube minus y cube का मान ज्ञात करें यदि x mine x minus y बराबर चार और x गुने वाई बराबर बारह हो। हमें कोई दो संख्या ऐसी लेनी है जिनका अगर मैं अंतर करूं तो चार आ जाए और उन्हीं दोनों संख्याओं का मैं गुना करूं तो बारह आ जाए, ठीक है। गुना करने पे बारह मिले और अंतर करने पे मुझे चार मिल जाए। अगर देखिए मैं यहां पे छह गुने दो करता हूं तो मुझे बारह मिल जाएगा और छह और दो का अंतर करता हूं तो चार मिल जाएगा। क्लियर है ना, इतना तो कंफर्म हो गया। अगर मैं x को छह मानूं, y को दो मानूं, दोनों का अंतर करूंगा तो चार मिलेगा। बिल्कुल ऐसे ही x को मैं छह मानूं, y को दो मानूं, दोनों का गुना करूं तो बारह मिलेगा। तो x का मान मेरा मुझे पता लग गया, x का मान मेरा छह है, y का मान दो है। x का मान मेरा छह है, y का मान दो है, दोनों का क्या हो रहा है अंतर और दोनों का हो रहा है क्यूब, यही तो है। चलिए छह का क्यूब कितना होता है दो सौ सोलह, दो का क्यूब आठ, कर दो अंतर दो सौ आठ हो जाएगा। सवाल का सही जवाब जो कि बी ऑप्शन में मिल जाएगा आपको, मिल जाएगा कि नहीं बी ऑप्शन में। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यदि एक्स वाई बराबर अठारह और x square plus y square बराबर पैंतालीस है तो x plus Y का मान क्या है। बहुत अच्छा सवाल। कोई दो संख्या ऐसी लीजिए जिनको आप वर्ग करके जोड़ेंगे तो पैंतालीस आ जाए और उन दोनों का अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो अठारह आ जाए। नौ गुने दो अठारह होता है, लेकिन इनका स्क्वायर का योग तो ज्यादा हो जाएगा, नौ और दो का तो कम लाना चाहिए हमें, हमें लाना कम।
ठीक है, छह त्रिक का अठारह हो जाएगा, छह त्रिक का अठारह, जैसे कि x और y मेरा कितना है अठारह। अगर मैं x को छह मानूं, y को तीन, दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे छह त्रिक का अठारह। ठीक है, चलिए x square plus Y square मेरा कितना है पैंतालीस, x मेरा छह है, छह का स्क्वायर करूंगा तो छत्तीस, y मेरा तीन है, तीन का स्क्वायर करूंगा नौ, दोनों को जोड़ दूंगा तो पैंतालीस आ जाएगा। कंडीशन सेटिस्फाई होगी, x का मान मेरा छह है, y का मान तीन, x plus Y पूछा है, x plus y, x का मान छह है, y का मान तीन है, दोनों को जोड़ दो, आंसर आ जाएगा नौ। डी ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि a plus B बराबर तीन और a minus B बराबर माइनस चार, फिर a cube plus b cube का मान आपको बताना है। बड़ा ही आसानी से बता दोगे ये क्वेश्चन, इसलिए मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं। बहुत ही अच्छा सवाल है, एक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए मिल जाएगा तो आपके लिए भी अच्छा रहेगा। चार ऑप्शन भी हैं, कौन सा ऑप्शन सही है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं आपको बता दूं, सुबह के दस बजे हमारा एक वीडियो आता है, दोपहर के दो बजे हमारा वीडियो आता है, रात को आठ बजे भी हमारा वीडियो आता है। यानी कि एक दिन में हम तीन वीडियो अपलोड करते हैं, जिससे कि आपके एग्जाम की तैयारी कम समय में हो पाए, जल्दी से जल्दी हो पाए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।